बिहार के गोपालगंज में शराब तस्करों की गाड़ी का पीछा करने के दौरान तस्करों व पुलिस की गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई। घटना मीरगंज थाना क्षेत्र के एकदंगा गांव की है। हादसे के बाद गुस्साए ग्रामीणों ने श्रीपुर थाने की पुलिस वाहन को क्षतिग्रस्त कर दिया। हंगामे की सूचना पर हथुआ एसडीपीओ समेत चार थानों की पुलिस ने पहुंचकर मामले को शांत कराया। बताया जाता है कि श्रीपुर थाने की पुलिस स्कॉर्पियो सवार शराब तस्करों का पीछा करते हुए मीरगंज थाना क्षेत्र के एकदंगा चेकपोस्ट पर पहुंच गई, जहां तस्करों व पुलिस की गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई। हादसे के बाद एकदंगा के ग्रामीणों ने श्रीपुर पुलिस पर बेवजह परेशान करने का आरोप लगाते हुए हंगामा करना शुरू कर दिया और पुलिस वाहन को क्षतिग्रस्त कर दिया। वहीं इस मामले में एसपी स्वर्ण प्रभात सरकारी कार्य में बाधा डालने और सरकारी वाहन को क्षतिग्रस्त करने के मामले में एफआईआर दर्ज कर दोषियों पर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है।
अंतर्गत क्षेत्र की आज की घटना है। श्रीपुर थानाध्यक्ष के द्वारा एक शराब तस्कर का पीछा करते हुए मीरगंज थाना क्षेत्र में पहुंचे थे और वहां शराब तस्करों को गिरफ्तार किया गया था। शराब की गाड़ी भी बरामद की गई थी और इसी क्रम में जो गाड़ी थी शराब तस्करों की वो दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी और इसका फायदा उठाते हुए जो आसपास के जो असामाजिक लोग हैं उन्होंने पुलिस की गाड़ी के साथ पुलिस की गाड़ी को क्षतिग्रस्त कर दिया और पुलिस के साथ कहा सुनी भी किया। और तत्काल घटना की सूचना मिलते ही एसएचओ मीरगंज और एसडीपीओ हथुआ के द्वारा घटनास्थल पर जाकर विधि व्यवस्था को सामान्य किया गया और इसमें से हम लोगों को कुछ फुटेज मिला है जिसमें पुलिस की गाड़ी को क्षतिग्रस्त करते हुए दिखे हैं कुछ लोग। उनकी पहचान कर हम लोगों ने प्राथमिकी दर्ज किया है और उनकी जल्द से जल्द गिरफ्तारी करने का निर्देश दिया गया है।
बंधक भी बनाया गया था क्या?
बंधक बनाने की बात बिल्कुल गलत है। बंधक किसी को नहीं बनाया गया था। पुलिस बल चूंकि कम था तो पुलिस ने अब एक अपना शरण ले लिया था ताकि अतिरिक्त बैकअप आ जाए, जो कि पार्ट ऑफ प्रोटोकॉल है, वो एज पर प्रोटोकॉल ही सारा काम हुआ था। जैसे ही पुलिस बैकअप आया तो तुरंत विधि व्यवस्था को सामान्य किया गया और आगे ही कार्रवाई जारी है।